मान लीजिए आपने जेसीबी मशीन की खोज की है, पर फिर भी आपकी टेक्नोलॉजी को मार्केट में एक्सेप्ट नहीं किया जा रहा, क्योंकि जेसीबी के आने से बहुत सारे मजदूर लोग बेरोजगार हो जाएंगे। अब कुछ ऐसा ही सिनारियो हमें रिसेंटली इन केसेस में देखने को मिल रहा है, जैसे कि दो हज़ार सोलह में एक इंडियन साइंटिस्ट ने पंद्रह साल तक खराब ना होने वाली रोड टेक्नोलॉजी की खोज की थी, पर फिर भी ये रोड टेक्नोलॉजी अभी तक मार्केट में पॉपुलर नहीं है। जाहिर सी बात है, इस रोड टेक्नोलॉजी के अप्लाई होने से रोड कॉन्ट्रैक्टर्स को रास्ता खराब होने का और नया टेंडर मिलने का इंतज़ार अगले पंद्रह साल तक करना पड़ेगा, और इससे उनके सालों से चली आ रही कॉन्ट्रैक्टिंग के ट्रेडिशनल बिजनेस और लेबर एम्प्लॉयमेंट पे भी बुरा असर होगा। Work from home I T industry के लिए ये एक बहुत ही फ़ायदेमंद और एफिशिएंट वर्क कल्चर है और इससे मेट्रो सिटीज़ की ट्रैफिक प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाती है। पर फिर भी क्यों I T companies employees को वापस बुला रही है? अगर work from home culture ज़्यादा बढ़ने लगा तो ऑफिस स्पेसेस खाली रह जाएंगी, रियल एस्टेट में रेंट से इनकम बंद हो जाएगा, लोकल होटल्स और ग्रोसरी शॉप्स का नुकसान होगा और कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में नए बिल्डिंग्स इंफ्रास्ट्रक्चर की डिमांड रुक जाएगी। तो ऐसी ही कुछ इश्यूज़ का सॉल्यूशन होने के बावजूद भी हम डेवलपमेंट के उस रास्ते पे है जिसे आसानी से बदला नहीं जा सकता। आपकी क्या राय है, कमेंट में ज़रूर बताएं।